दोस्तों आज मेरे पास आया है लावा अगनी 3 5G 4.30 को ये phone launch हुआ है और 8.9.30 से इसका sale भी start हो जाएगा Amazon से आज इस phone का unboxing करेंगे और देखेंगे क्या कुछ इस phone में मिलेगा क्या specification के साथ आता है लावा अभी के time पे अपने phone में हमेशा कुछ अलग करके देता है जो की काफी ज़्यादा unique होता है लेकिन इस बार जो करके दिया है लिटरली आप देखके sogged हो जाईएगा आप सुने होंगे phone में एक display होता है लेकिन इस phone में ऐसा नहीं है इस phone में दो दो display मिलेगा और दोनों huge का है जब हमको पता चला था ने कि लावा का double display वाला phone आ रहा है तो हम बहु जदा excited हो गए थे और finally वो वक्त आ चुका है आज unboxing करके देखेंगे यह सब बात को side में रखते हैं direct करते हैं unboxing के साथ वीडियो को start box को open करते ही सबसे पहले उपर में मिलता है में phone जिसको सांती मन से हम रख देते हैं side में उसके बाद free replacement at home का मिलता है card इसको भी रख देते हैं side में उसके बाद यह है transparent back cover जो कि काफी ज़्यादा soft and लचिला है silicon का बना हुआ है और उसके बाद यह है 66W का adapter and type C to type C cable और आखरी में है यह seam ejector pin phone के साथ बस इतना ही कुछ मिलेगा चलिए इन सब को रखते है side में तो भाई यह है अपना phone जो की दिखने में काफी ज़्यादा unique and attractive लगता है पा करने में भी काफी ज़्यादा comfortable feel देता है वैसे इस phone का back side वो glass का बना हुआ है matte finish के साथ आता है जिसके कारण से fingerprint वेगरा का निसान बिल्कुल भी नहीं पड़ेगा phone को हाथ पे लेने से काफी ज़्यादा मजबूत feel होता है काफी मजबूत phone है यह weight भी थोड़ा सा ज़्यादा लगता है रीजन यह है कि इसमें 5000 mm का battery है दूसरी बात है कि glass back है जिसके कारण से weight थोड़ा सा ज़्यादा लगता है लेकिन कोई नी phone काफी मजबूत है phone में जहां पे camera है उसके just bugle में देखेगा तो एक screen है यह AMOLED screen है इसे mini screen कह सकते हैं और यह इस phone का key highlighting feature है यह screen दिखने में काफी ज़्यादा unique लगता है और personally this phone का design वेगरा मुझे काफी ज़्यादा पसंद आया आप इस screen में call वेगरा receive कर सकते है music, alarm वेगरा को manage कर सकते है और पता है अगर आप back camera से photo click करेंगे तो वो mini screen में दिखेगा भी तो ऐसा लगेगा कि आप selfie camera यूज कर रहे है हलाकि यूज होगा primary camera इसको आप settings से जाकि अपने मन से customize भी कर सकते है तो भई यह mini screen किसको पसंद नहीं आएगा आपको कैसा लगा? comment जरूर कीजिएगा इस phone के side में देखिएगा तो एक power button है जो कि normally सभी phone में होता ही है लेकिन interesting चीज है कि इसके just उपर में एक action की button भी है इस phone का ये भी एक key highlighting feature है ये भी मुझे काफी बढ़ियां लगा इसका क्या use है आईए जानते है आप इसको भी settings से जाकि अपने मन से customize कर सकते हैं मतलब अगर आप single click करना चाहते हैं तो क्या open होना चाहिए या फिर double click करना चाहते हैं तो क्या open होना चाहिए या long press click करने पर क्या open होना चाहिए तो इन साड़ी चीजों को आप अपने recording जाके customize कर सकते हैं अगर आप चाहते हैं कि single click करने पर camera open हो तो वो कर सकते हैं, अगर आप चाहते हैं कि single click करने पर screen sort हो तो यह भी हो सकता है, तो जैसा मर्जी आप वैसा customize कर सकते हैं, तो यह अच्छी बात है, तो इस phone का मुझे ये feature भी काफी ला जवाब का लगा, इसके लावा bottom में speaker मिलेगा वैसे top में भी speaker है, यानि कि studio speakers मिलेगा इसमें, नीचे के side speaker के बगल में charging point है, seam tray है, इसमें आप दो seam आडाम से लगा सकते हैं, और आपको बताते चले कि इसमें face unlock का support तो मिलेगा ही, and in display fingerprint का sensor भी है, connectivity की बात करेंगे, तो यह 14 5G band के साथ आता है, Wi-Fi 6 के साथ आता है, Bluetooth version 5. 5.4 के साथ आता है, इसमें IP64 का rating भी मिल जाएगा, तो यह सही है, यहां तक तो मुझे यह phone काफी ज़्यादा मस्त लगा, किसी को भी मस्त लगेगा ही, क्योंकि इसमें action key button और mini screen दोनों unique feature है, फिर इसके अलावा आते हैं अब display वगरा, जोस्तों इसमें 6.78 inch का 1.5 के 3D curve AMO Widevine L1 का support भी है, 120 Hz का refresh rate है, तो काफी smooth work करता है, एंड 1200 nits का brightness भी enough है, इंडोर में तो कोई दिक्कत नहीं देता है, एंड sunlight वगरा में भी कोई दिक्कत नहीं होता है, तो काफी bright and clean display मिलेगा, डिस्पले के मामले में यह phone काफी तागड़ा phone है, के लावा camera की बात करेंगे, तो इसमें triple camera setup मिलेगा, man camera 50 megapixel का है, second camera ultra wide camera है, जो की 8 megapixel का है, third camera telephoto lens है, जो की वो भी 8 megapixel का ही है, telephoto sensor 3x optical zoom के साथ आता है, और selfie camera की बात करेंगे, तो वो 16 megapixel का है, primary camera में OIS and EIS का support मिल जाएगा, Sony का sensor भी लगा हुआ है, पीछे का camera से maximum 4K तक की video recording कर पाएंगे 30 fps पर, ये और front camera से 1080p पर video recording कर पाएंगे, केवल 30 fps पर, ये recording हो रहा है front camera से 1080p 30 fps में, camera में लगता है नहीं कि हम है, प्रफेस रंगिला कर दिया है, बाई जिस budget में ये phone आ रहा है न, इस budget के recording camera सही है, camera को ऐसा नहीं कह सकते हैं कि खराब है, मतलब इस budget के recording ठीक है, camera UI की बाग करेंगे, तो इस phone के camera में साड़े modes वगेरा available है, camera इस phone का सही मिलेगा, अब बात करते हैं, processor कर दो, guys इसमें Mediatek Dimensity 7300X वाला processor मिलेगा, जो की dual display को ये support करता है, पर लगबग 6 लाग क्यास पास, अंतू तो score भी है, score सही है, and processor को भी सही कह स रखते हैं, ये processor gamer को target तो नहीं करता है, लेकिन हा, casual gaming हो सकता है, मैं LPDDR5 का RAM टाइप है, and UFS 3.1 का storage टाइप है, तो ये चीज मुझे इस phone का का काफी लाजवाब का लगा, काफी fast work करेगा, लावा का सबसे अच्छी बात, जो कि मुझे वीडियो के starting में ही बोल देना चाहि तो लावा का ये चीज में मुझे काफी जादा अच्छा लगता है, अगर आपको इस budget में इस चोक Android के साथ आने वाला एक अच्छा तागड़ा phone चाहिए, तो ये phone आपके लिए based option होगा, इसके अलावा battery की बात करेंगे, तो इसमें 5000 mm का battery मिलेगा, और ये support करता है 66 Watt का charger वैसे इस budget के phone में 66 Watt का charger मिलना एक common सी बात हो गया है, ये charger बढ़िया होता है, आपके phone को काफी तेजी सा charge गर के दे देगा, और 5000 mm का battery मिलना है, तो don't worry, backup भी मिल जाएगा, RAM इस storage की बात करेंगे, तो इसमें 8 GB का RAM मिलेगा, और 8 GB का virtual RAM भी मिलेगा, यानि कि total 16 GB का RAM and 256 GB का भी storage मिलेगा, अतलब कहा जाए तो ये phone दो variant में आता है, तो दोनों variant आपको Amazon पर देखने को मिलेगा, इस variant का price without charger Amazon पर फिलहाल के time पे 19,999 रूपया है, अगर आपको phone के साथ charger भी चाहिए, तो उसके लिए 21,000 रूपया देना होगा, 8,256 के लिए 23,000 रूपया देना वीडियो गर अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजियो, और ऐसा ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, तो फिर मिलते हैं किसी अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए, बाई